नमस्कार आप देख रहे हैं विमर्श नीउस मैं हूँ आकाश आपके साथ पेश है खबरों का बुलेटिन नितीश कुमार आज सोमवार को अनन सिंग के गाउं लगमा पहुंचे बरतियारपुर के परयोजनाओं का निरिक्षन करने नितीश कुमार वहां गए थे आज की यह प्रमुख खबर बन गई है कि नितीश कुमार बिना बताय अनन सिंग के गाउं पहुंच गए फोल लेन आरोबी का निरिक्षन कर लेने के बाद मुखमंत्री का काफिला अचानक अनन सिंग के गाउं की योड़ चल दिया था अवैध हट्यार के चल रहे मामले से मुख थोकर अनन सिंग 16 अगस्त को बेवर जियल से बाहर निकले थे 25 अगस्त को मुखमंत्री नितीश कुमार से मिलने अनन सिंग उनके सरकारी निवास एक अने माहर पहुंचे थे दोनों के बीच आधे गंटे तक बातचीत हुई थी सुमवार को जब अनन सिंग को इसका पता चला तब वह भी अपने गाउं की योड़ दोड़े रास्ते में दोनों की मुलाकात हुई नितीश कुमार की पार्टी से अनन सिंग पहले वी MLA रह चुके हैं और इसके बाद अपराधी घटना चक्र का ऐसा मोड आया कि दोनों अलग हो गए इस बीच एक दफाद निदलिये और एक दफाद आरजेडी के तिकट पर MLA रहे हैं उनके विधान स्वाच्छेत्र में और मुंगेड लोक्स्वाच्छेत्र में मद्दाताओं पर आनंद सिंग का प्रभाव अच्छा माना जाता है राहूल गांधी ने अमेरिका में ये कहा है कि भारत अपने कुशल समिको का कद्र नहीं करता है टेकसास उनिवर्सिटी में राहूल गांधी बोल रहे थे अमेरिका में ही उन्होंने RSS के बारे में भी अपने विचार खुल कर रखे इस पर गिराज सिंग ने यहां विवाद किया है बिहार में मंत्री मंदल विस्तार सिगरी होने जा रहा है बीजेपी और जदियू के प्रदेश अध्यक्ष एक दूसरे से मिले भारती जन्ता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष तथा राजासुर मंत्री दिलीब जैस्वाल ने जदियू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुसुहा के साथ आज मुलकात की मुलकात की इस अप्चारिक्ता के बाद दिलीब जैस्वाल ने प्रेस को बताया उन्होंने कहा कि पूरी लिष्ट त्यार कर ली गई है मंत्री मंदल में कई नए चेहरे सामिल होंगे कभी भी मंत्री मंदल विस्तार की घोशना की जा सकती है हम लोग जो है जेडियू, बीजेपी जो कट मंदन डल है आपस में तालमेल बहुत अच्छा हो करके बूथ लेवल तक, चुकि हम लोग का अभी सदस्तावियान शुरू हो रहा तो हम लोग चाहते हैं बूथ लेवल तक दोनों पार्टी के कार्ज करता आपस में मिल करके, मजबुती के साथ संगिठन को मजबुत करे सब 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 तयार है, किसी भी समय हो सकता है बेगुस राय में चिराग पास्वान का अभी दंदन करने के लिए एक सभा हुई लोग जनसक्ती पार्टी आर के अध्यक चिराग पास्वान का बेगुस राय में अभी दंदन हुआ आग बेगुसराय के मठियानी में पार्टी के राष्टी अध्यक्स केंदरे मंत्री चिराग पास्वान ने विशाल आम सभा को संबोधित किया है देखिए इस विशाल सभा के कुछ वीडियो फूटेज लोगजर जक्ति पादीर अंगलास और शियाग पास्वार्ट सिर्फ एक लक्ष एक देश के साथ आगे बनने का कारे करें वह बेरे क्रदेश को देश का सबसे विक्से भ्राज बनाना बिहार को फॉट और बिहारियों को फॉट आए के लिशाल के साथ आए आए कि जब तर अपने इस लक्षे को में हासे नहीं कर लूँगा जब तर बिहार को फॉट और बिहारियों को फॉट नहीं बनाऊंगा तब तर चिराल पास्वां भी जैन की साथ नहीं लेगा यह बनादा आप लोगों से करके दाता हूँ उत्तर प्रदेश में 89,000 सिक्षकों की नियुक्ती होगी हाई कोट के एक फैसले की वज़ा से बहाली की यह प्रक्रिया रुप गई थी नई अरक्षन व्योस्था के अनुसार बहाली की सूची बनाने का निर्देश देते हुए हाई कोट ने इस नियुक्ती को रोग दिया था इससे प्रभावित सिक्षकों में से कुछ सिक्षक कोट गए थे सुपरीम कोट ने बहाली प्रक्रिया की बाधाग खत्म कर दी है मोकामा बक्तियारपूर रेलवे ओवर ब्रिज फोर लेन का है और यह करजन ताजपूर सेतु कहलाता है बक्तियारपुर के रेलवे ओवर ब्रिज का निरिक्षन करने नितिश कुमार सुमवार को यहां पहुंचे थे यहां फोर लेन रेलवे ओवर ब्रिज बनकर पुरा होना है इस आरोबी के बन जाने से पटना से सिली गुरी आसाम तक का रास्ता तेज हो जाएगा जारखन के मुख मंत्री हेमान सोरेन आज वाथी बार आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कारिक्रम में शामील होने गिरिडी पहुंचे गिरिडी जिले के तारा टांड में एक जनसभा को संबोधित करते हुए गिरिडी और धनबाद जिले के 465 करोड उपे की योजना का सिलर न्यास और लोकारपन किया मुखमंत्री ने सावित्री बाई फुले की सोरी इसमिती योजना और गुरुजी स्टूडेंट के डिट कार योजना पर विश्टार से चर्चा करते हुए कहा कि उनकी सरकार बच्चों की पढ़ाई के लिए धन उपलब्त करा रही है जारखन को विक्सित प्रदेश बराना जेडियू का लक्ष है जदियू की राची की बैठक में राष्ट कारकारनी अध्यक्ष संजय जहाने कहा राची विधान सभा विधायक कलब में सोमवार 9 सितंबर को जनतादल उनाइटेट की प्रदेश कार समिती की बैठक हुई अध्यक्ष संजय जहाने कहा कि जद्यू के राखन में एक बड़ा जनाधार है पार्टी का अधिक सीटों पर विधान सभा चुनाव लड़ने का दावा है पर समय पर उकर पाय की नहीं ये बड़ा प्रस जन्दा के नजन में कि पांठ सार्थ के इस तरह की योजणा अंतिन सभा टेंश विद्यू लाया है और किया सरकार के पास इन योजणाओं को तारने की खन उपला परहे की नहीं कि यहां पर दुबारा इडिये की सर्गावनाना निकास्ती लाच्चों के स्रेही पर शारखन को लाना थे शारखन हमीज प्रभुत प्रदेश है पिहार का अपना सहोदत आई है तो इस आई मुझी आपकड़के आगे लिचाना यह सब्की जबाब देए है अधिनुबाजी है पर देटा पाकी ते साथ दिलींगे भी है पटना में भी है और राची में देए पटना सिटी चौक इलाके में कुछ अपराधियों ने बीजेपी के एक लीडर की हत्या कर दी सोने के चेंड चिनने के विरोध करने पर अपराधियों ने उन्हें गोली मार दी जीता नाम मांजी ने सराब बंदी को लेकर सवाल उठाया है साथी कहा है कि इससे गरीवों को सताया जा रहा है सराब बंदी के चलते विषयला सराब का निर्वान बहुँ जा रहा है जिसको पी करके लोग मर रहे हैं सराब बनाने के प्रक्रिया होती है उठ प्रक्रिया में दो दिन जाती है पांक दिन लगता है लेकिन आज सराब दो घंटा और द्री घंटा में बना देते हैं जिसके चलते हैं जिसके चुपे कुछ काम करते हैं जिसके चलते हुए गरवाते होती है बाहर के लोग आते हैं यहां उचे दाम पर सराब बेचते हैं हमारे लोग उचे दाम पर ले ले लेते हैं हमारे सरकार के पैसा खराब होता ही है बेक्रिकत पैसा भी खराब होजा रह तो अगर आप ये खबर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो लाइक करें सब्सक्राइब करें तब बेल आइकन दो आना भूले ताकि आपको हर पल का नोटिफिकेशन मिलते रहे तब तक के लिए मैं आकास पीमर्स नीज के लिए धन्यवाद